इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। Aginal 5 tablet belongs to a class of medicines known as calcium channel blockers. It is used to treat high blood pressure, यानी कि hypertension, and prevent angina, यानी कि हार्ट रिलेटेड चेस्ट पेन। यह ब्लड प्रेशर को कम करता है और हृदय के वर्कलोड को कम करता है, जिससे दिल के दौरे और स्ट्रोक को रोकने में मदद मिलती है। Aginal 5 Tablet को अकेले या अन्य दवाओं के साथ लेने की सलाह दी जा सकती है। Dose इस बात पर निर्भर करती है कि आप इसे किस लिए ले रहे हैं और आपकी कंडीशन कितनी गंभीर है। आप इसे दिन के किसी भी समय, भोजन के साथ या भोजन के बिना ले सकते हैं, लेकिन इसे हर दिन लगभग एक ही समय पर लेना बेहतर है। आपको जब तक इस दवा को लेने के दिशानिर्देश मिले हों, तब तक इस दवा को लें। भले ही आपको ठीक लगे तो भी इस दवा को अपने आप से बंद न करें, क्योंकि उच्च ब्लड प्रेशर के अक्सर कोई लक्षण नहीं होते हैं। अगर आप इसे लेना बंद कर देते हैं तो आपकी स्थिति बिगड़ सकती है। नियमित एक्सरसाइज से खुद को एक्टिव रखना, अपना वजन नियंत्रित करना और स्वस्थ आहार खाने से भी आपके ब्लड प्रेशर को नियंत्रित करने में मदद मिलेगी। सबसे सामान्य साइड इफ़ेक्ट में सिर दर्द, थकान, मिचली आना, पेट में दर्द और नींद आना शामिल हैं। यदि इन दुष्प्रभावों में से कोई भी आपको परेशान करता है तो अपने चिकित्सक से परामर्श करें। वे साइड इफ़ेक्ट की रोकथाम करने के या उन्हें कम करने के तरीके बता सकते हैं। इसे लेने से पहले अगर आपको लिवर, हृदय या किडनी संबंधी कोई समस्या है तो डॉक्टर को बताएं। गर्भवती या स्तनपान कराने वाली महिलाओं को भी इस दवा को लेने से पहले अपने डॉक्टर से सलाह लेनी चाहिए। आप जो भी दवाएं ले रहे हैं उनके बारे में अपने डॉक्टर को बताएं, विशेष रूप से वे दवाएं जो हाई ब्लड प्रेशर या हृदय की समस्या के इलाज के लिए इस्तेमाल की जाती हैं। यह सुनिश्चित करने के लिए कि यह दवा ठीक से काम कर रही है, आपको अपना ब्लड प्रेशर नियमित रूप से चेक करना चाहिए। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और ऑल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। धन्यवाद।